हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है Meri Rasoi and Sangita Pandey channel पे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और फ्रेंड्स, ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज फिर से हाजिर हूँ मैं आम की एक और रेसिपी लेकर। तो गर्मियाँ किसी को पसंद हो या ना हो, बट गर्मियों में आम जो हमें मिलता है ये सभी को पसंद होता है। और आम से बनी हुई हर रेसिपी आम जैसी ही बहुत सुंदर, बहुत टेस्टी सबको पसंद आती है। तो ये हमें पल्प निकालना है, तो हमने इसे कट कर लिया है और कुछ पीसेस भी हमें चाहिए, स्क्वायर पीसेस, तो इस तरीके से कट किया है। आप कैसे भी पल्प निकाल सकते हैं, कुछ पीसेस आप अलग रख लें। तो इस तरीके से हम निकाल लेंगे। सारे आमों का पल्प निकालना है, एक आम का गुठली में से भी जो पल्प है वो भी मैं निकाल लूँगी, उसे वेस्ट क्यों करना। तो सारे पल्प को निकाल लेंगे और हमें इसका एक फ़ाइन सा पेस्ट बनाना है। तो चलिए, ये इस तरीके से ये टुकड़े निकल गए और बाकी के भी जो पल्प है वो इस तरीके से निकाल के मैंने मिक्सर ग्राइंडर में डाल दिया है। कुछ पल्प बचा लूँगी मैं और बाकी सारे ग्राइंड कर देंगे। तो चलिए इसका मिक्सचर बना लेते हैं। साथ में डालेंगे थोड़ी सी चीनी, उसके साथ डालेंगे नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला दूध, एक चौथाई कप है ये। थोड़ी सी दूध के साथ आप इसे पेस्ट बना लें इस तरीके से, बिल्कुल फाइन। अब आइए एक पैन लेते हैं जिसमें हम ये सारा ग्राइंड किया हुआ मिक्सचर डाल लेंगे। और हाँ, यहाँ पे मैं कोई जिलेटिन नहीं यूज़ कर रही हूँ, अंडा यूज़ नहीं कर रही हूँ, ना एगर अगर यूज़ कर रही हूँ। तो चलिए अब इसे थोड़ा गर्म कर लेते हैं, अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा थिक हो जाए तब तक इसे पकाना है। तो इस मिक्सचर को हमें लगातार चलाते हुए ही पकाना है कि तली में चिपके नहीं। साथ में हम डालेंगे दो चम्मच corn flour दूध में घोला हुआ। तो इसे डालने के बाद तुरंत ही हमें मिक्स करना है, जल्दी जल्दी से चलाना है, नहीं तो गांठें पड़ जाएंगी। तो ये देखिए, बिल्कुल जल्दी मैं चला रही हूँ, नहीं तो थिक होने लगता है। जैसे ही corn flour हम मिक्स करेंगे तो वो थिक होना शुरू हो जाता है। तो बहुत ही फटाफट ये काम करना होगा आपको। और जब ये पक जाती है corn flour तो आपको खुद ही पता चल जाएगा, एक अलग सी शाइन सी आ जाएगी। ये देखिए, धीरे धीरे शाइन आना शुरू हो गया है। तो ये हमारा मिक्सचर अब रेडी है जमने के लिए। तो आप कोई कटोरी ले लें, मोल्ड ले लें, किसी भी चीज़ में आप इसे जमने के लिए रख सकते हैं इस तरीके से।
और ये बहुत ही आराम से रूम टेम्परेचर पे भी जम जाता है। हाँ, अगर आपको बहुत ही जल्दी है तो आप फ्रिज में एक घंटे के लिए रख दें। तो ये देखिए, इसे अब मैं छोड़ दूँगी। काफ़ी अच्छी तरीके से जम गया है, आप चेक कर सकते हैं हाथों से ही। ये देखिए, इसके किनारे अलग होना शुरू हो जाते हैं। मतलब ये बहुत ही अच्छी पुडिंग बनकर तैयार हुई है। आप हाथों से ही इसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे निकाल लेते हैं, डीमोल्ड करते हैं। ये देखिए, बहुत ही आसानी से कटोरी से बाहर आ गया हमारा पुडिंग। बहुत ही सुंदर सा लग रहा है। और आम की कोई भी रेसिपी हो, पुडिंग हो या कुछ भी हो, मैं वेट नहीं कर सकती, बहुत ही जल्दी होती है मुझे खाने की। तो चलिए गार्निश कर लेते हैं जो टुकड़े हमने रखे थे आम के, उससे थोड़ा और डेकोरेटिव हो जाएगा और भी जल्दी खाने की होगी। तो ये रहे। और साथ में डालूँगी मैं पुदीना की एक पत्ती जो ऊपर की होती है वो। तो देखने में और भी ये सुंदर सा हो गया। जब भी आप परोसे इस तरीके से तो दौड़ दौड़ के बच्चे खाएंगे या किसी को भी ये बहुत ही पसंद आएगी इस तरीके से आप अगर गार्निश करें तो। तो चलिए अब इसे खा लेते हैं क्योंकि मैं वेट नहीं कर सकती। बहुत ही अच्छी पुडिंग बनकर तैयार हुई है। और फ्रेंड्स, ये अगर ये आपको रेसिपी अच्छी लग रही हो तो फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.